तो दोस्तों आज आपका PHYSICS BABA आपको मिलवाने वाला है वेव्स से। हाँ, नहीं दिखा क्या? अरे मेरे साथ खड़ा हुआ है वेव्स। यही तो तुम लोगों की दिक्कत है, ये वेव्स तुम्हें दिखता नहीं है, इसीलिए इतनी बार कमेंट करके बोल चुके हो सर wave optics. चलो इस वेव को देख ही लेते हैं।
Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable.
Wave optics को बढ़ाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट हमारे पास इनिशियली दो डेरिवेशंस आते हैं। hugyen's principle से रिफ्लेक्शन के लॉस को प्रूव करिए, हाइगन्स से रिफ्रैक्शन के लॉस को प्रूव करिए। तो रिफ्लेक्शन को हम प्रूव कर लेते हैं और इतने सारे कॉम्प्लिकेटेड तरीके नहीं है अपने पास। अपन तो बिल्कुल सीधे सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल फिजिक्स देखना पसंद करते हैं और वो ही दिखाते हैं। तो उसके लिए बाबा की बूटी सेक्शन में मेरे पास है आपके लिए फोर पॉइंट। सबसे पहला है वेव फ्रंट। वेव फ्रंट क्या होता है? एक सोर्स है, उससे वेव्स निकल रही होंगी। अब ऐसा तो है नहीं कि एक ही वेव निकल रही होगी, बहुत सारी वेव्स निकल रही होंगी हर डायरेक्शन में। तो जब वेव्स निकलती हैं तो पार्टिकल ऑसिलेट करते हैं, वाइब्रेट करते हैं। तो वो सारे पार्टिकल जो एक पर्टिकुलर टाइम पर सेम फेज ऑफ ऑसिलेशन में, सेम फेज ऑफ ऑसिलेशन मतलब या तो वो ऊपर जा रहे हैं उसी पॉइंट से या नीचे जा रहे हैं, या उनकी जो पोजीशन है वो बिल्कुल फिक्स है और either they are going from that particular point ऊपर और नीचे। तो ऐसे सारे पॉइंट जो सेम फेज ऑफ ऑसिलेशन में हो, आइदर गोइंग अप और गोइंग डाउन और at a particular position going up और गोइंग डाउन, उन सबको ज्वाइन करने पर जो बनता है वो होता है हमारा वेव फ्रंट। बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, समझ में आए, बहुत अच्छी बात है। रे, एक जो रे हम बनाते हैं, जो हम रे ऑप्टिक्स में बनाते हुए आए बहुत सारी, ये सारी रेज वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर है। मतलब मैं जब wave optics में आऊंगा तो मैं ये कहूंगा a ray is a line which is perpendicular to wave front. जैसे ये मेरे पास पैरेलल वेव फ्रंट्स थे, अब मुझे अगर रे बनानी है तो क्या करूंगा मैं, एक परपेंडिकुलर लाइन बना दूंगा। ये परपेंडिकुलर लाइन जो है ये रिप्रेजेंट कर रही है रे। मैं रे के टर्म्स में ही वेव्स को देखने की कोशिश करूंगा, इसीलिए पहले ही बता दिया रे क्या होता है। फिर पुरानी प्रॉब्लम, ट्रिग्नोमेट्री छोड़ेगी नहीं अपन को। Sine theta is perpendicular upon hypotenuse, क्यों बता रहे हैं, यूज करूंगा इसलिए बता दिया। और speed is equals to distance upon time, अपना magic triangle, speed is equals to distance upon time, x मेरी डिस्टेंस है, या distance is equals to speed into time.
Distance is equals to speed into time. तो ये एक ऐसा फॉर्मूला है जो मेरा यूज होने वाला है, इसीलिए मैंने ये चारों बाबा की बूटी सेक्शन में आपको बता दिए। चलिए चलते हैं हाइगन्स से रिफ्लेक्शन के लॉ को प्रूफ करने और वेव्स को देखने। जब मैं हाइगन्स से डायग्राम बनाता हूं वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है समझना, क्योंकि वहां पे उसके मार्क्स होंगे। मैंने अभी यहां कोई वेव फ्रंट नहीं बनाया क्योंकि मैं रे ऑप्टिक्स समझता हूं और मुझे रे ऑप्टिक्स ही समझ आती है। तो एक काम करो, दो पैरेलल रेज लो और इनको इंसिडेंट कराओ। और अभी वेव फ्रंट बताया था मैंने, वेव फ्रंट क्या होता है? वेव फ्रंट होता है परपेंडिकुलर, जो रेज होती हैं वो परपेंडिकुलर होंगी। तो यहां पर ये देखो, ये रे मेरी पहली बार यहां इंसिडेंट हुई, तो यहां पर अगर मैं एक इस तरह से परपेंडिकुलर लाइन बना दूंगा तो वो रिप्रेजेंट करेगा मेरा इंसिडेंट वेव फ्रंट, और फिर यहां से रेज होंगी रिफ्लेक्ट। अब मैं आगे बढ़ाता हूं। तो ये मेरी रेज इंसिडेंट हुई, इस पॉइंट पर मैंने एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर दी जो इन दोनों पर परपेंडिकुलर है, या ये दोनों रेज इस लाइन के परपेंडिकुलर हैं। ये बन गया मेरा इंसिडेंट वेव फ्रंट। बहुत सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये हो गया मेरे पास एंगल ऑफ इंसिडेंस। अब ये दोनों रेज मेरी रिफ्लेक्ट हो गई हैं। अब मुझे बनाना क्या है? मुझे बनाना है रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट। तो यहां पर फाइनली ये रे इंसिडेंट होने के बाद फाइनली इस पॉइंट से रिफ्लेक्ट हुई है, मतलब ये दोनों रेज फाइनली रिफ्लेक्टेड हैं आफ्टर this point. तो यहां से फिर मैं एक ऐसी लाइन बनाता हूं जो इन दोनों पर परपेंडिकुलर होगी और वो होगी मेरा रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट। जैसे ही मैंने रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट बनाया, अब मुझे इसमें दो ट्रायंगल लेने होते हैं जो इंसिडेंट वेव फ्रंट और एक रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट के साथ लूंगा। और अगली स्टेप होती है मेरी साइन आई निकालना, साइन are निकालना, और फिर मैं उन दोनों को कर दूंगा डिवाइड। बस हो गया मेरा डेरिवेशन। ये सबसे इजी तरीका है प्रूव करने का। उसके लिए मुझे फिर से थोड़ी सी ट्रिग्नोमेट्री लगानी पड़ेगी क्योंकि डायग्राम ही समझना है, बाकी सब तो बच्चों का खेल है। अब अगर ये मेरे पास वेव फ्रंट है तो वेव फ्रंट जो है ये नब्बे डिग्री बना रहा है रेज के साथ। अब अगर ये एंगल आई है तो ये बचा हुआ एंगल होगा नब्बे माइनस आई। ये दोनों नब्बे डिग्री पर थे, ये आई तो ये नब्बे माइनस आई। और अगर हम देखें तो ये पूरा एंगल कितना होने वाला है, नब्बे डिग्री नॉर्मल का सरफेस के साथ। अब इसमें से ये एंगल अगर आप देख पा रहे हो तो ये एंगल हो गया मेरे पास नब्बे माइनस आई, तो ये बचा हुआ पूरा एंगल क्या होने वाला है, आई। फिर से ये पूरा नब्बे डिग्री, तो ये वाला एंगल है नब्बे माइनस आई, तो ये बचा हुआ एंगल क्या हो गया, ये बचा हुआ एंगल हो गया आई। सिमिलरली ये एंगल are, तो ये नब्बे माइनस are. अब अगर हम इस पूरे को देखें तो ये पूरा नब्बे डिग्री है, ये नब्बे डिग्री में से नब्बे माइनस are चला गया तो ये वाला एंगल बचा R. अगर डायग्राम समझ में आ गया है तो डेरिवेशन खत्म। इसीलिए बाबा जी ने अपनी पूरी जान उस डायग्राम को समझाने में लगा दी। और अगर आपने ये डायग्राम बनाया और ऐसे मेंशन कर दिया है, अब कोई भी आपका नंबर नहीं काट सकता। डायग्राम समझ में आ गया तो बस अब एक बार हम लेंगे sine i, sine i triangle कौन सा लूं आई के लिए, ए बी बी डैश। एक बार हमने ट्रायंगल लिया ए बी बी डैश, इसमें sine i is equals to हो गया B B dash upon A B dash. दूसरी बार हमने लिया साइन are, sine are के लिए ए ए डैश बी डैश, ये हमारा ट्रायंगल बना और ये परपेंडिकुलर बना ए ए डैश और हमारा हाइपोटेन्यूज बना ए बी डैश। अब इन दोनों को मुझे करना है डिवाइड। बाबा जी ये तरीका कैसे दिमाग में रखें, कुछ नहीं करना, डायग्राम तो बहुत मेहनत से समझ लिया है। एक बार साइन आई लेना है, एक बार साइन are लेना है और दोनों को डिवाइड कर देना है। यही मैं रिफ्रैक्शन में भी करूंगा, वहां पर भी सिर्फ डायग्राम बदलूंगा, स्टेप्स मेरी सारी सेम रहेंगी। इसीलिए एक बार साइन आई, एक बार साइन are, दोनों को कर देते हैं डिवाइड, देखते हैं आगे क्या आता है। जैसे ही मैंने दोनों को डिवाइड किया, B B dash upon A B dash upon A A dash upon A B dash, A B dash A B dash cancel हो गया, B B dash upon A A dash. अब मेरे सामने क्वेश्चन ये कि है क्या, इनकी क्या वैल्यू है। तो देखो इसीलिए बाबा की बूटी में बताया था ना, distance is equals to speed into time. B से लेके बी डैश जितनी देर में, देखिए जब एक ए पर है और एक बी पर है, जितनी देर में ए से बी डैश तक रे पहुंची उतनी ही देर में तो ए से ए डैश पहुंची। फिर से ए डैश और ये बी डैश, ये देखो ये बी से बी डैश पहुंचेगा उतनी ही देर में ए से ए डैश, मतलब टाइम इंटरवल बी से बी डैश का और ए से ए डैश का सेम है, क्योंकि रे जितनी देर में ये यहां से पहुंचेगी उतनी देर में ये रिफ्लेक्ट होके यहां पहुंचेगी। अगर टाइम इंटरवल सेम है, मीडियम भी सेम है, यानी speed of light in air is c, तो distance is equal to speed into time. तो मेरे पास बी बी डैश हो जाएगा c into t, A A dash हो जाएगा c into t। जैसे ही यहां पे वैल्यू रखूंगा ये हो जाएगा C T upon C T, cancel out हो गया, बचा वन, यानी sine i is equal to sine r और I is equal to हो गया आर। फर्स्ट लॉ प्रूव हो गया। और ये जो पूरा डायग्राम हमने बनाया, जो वेव फ्रंट्स हमने बनाए, जो रेज बनाए, these all are lying in a plane. तो ये हमारे पास हो गया दूसरा लॉ। और इतनी आसानी से मैंने हाइगन्स के प्रिंसिपल का यूज करके रिफ्लेक्शन को समझ लिया, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन को प्रूव कर लिया। फिर से incident wave front, reflected wave front, sine i, sine r, sine i by sine r, डिस्टेंस जो आ रही है उसको स्पीड इनटू टाइम के टर्म्स में फाइनली प्रूव हो जाएगा। फिर भी कोई डाउट हो, कोई और दूसरी मेथड लग रहा हो कि पूछना चाहिए, पूछ लेना। मुझे लगता है ये सबसे आसान है, ये दिमाग में बैठ जाएगी। अगला डेरिवेशन जब करूंगा तो इसको रब भी नहीं करूंगा, सिर्फ थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करूंगा, इतना आसान हो जाएगा। जय हो।